इसे कट कर लिया है और अब यह डायमॉंड शेप में है इसके बाद हमें रेंडम ली कोई भी पेपर पिक करना है और उसको ऐसे फूल करना है फिर हम उसे कट कर देंगे अब हम इसको पेश करें इसके बॉटम पॉइंट पर हमें पेश करें ने बन्हार पाद है फ्रेंड्स मेंने पेशका रिया है फिरिक्य फ्रेंड्स यह देखिये फ्रेंड्स मैंने कुछ ऐसा पैटर्न ड्रॉप लिया है अब हमें कोई भी रेंडम प्री शीप से टू-टू ऐसे शेप्स का लिया है और जो बाकी का एक शीट बचेगा अमें उसमें से बढ़नी कट करें फ्रेंड्स यह देखिये मैंने सारे शेप कट कर लिया है मैंने यल्लो का दो पिंक का दो और और औरेंड का दो और ग्रीन का एक का लिया है अब हम इसे पेस्ट करेंगे दो अब हमें इसे पेस्ट करेंगे अब हमें इसे पेस्ट कर लिया है अब हमें इधार और इधार भी पेस्ट करना है अब हम डिफ्रेंट कलर करेंगे अब हम इधार भी पेस्ट करेंगे अब हमें एक जागे की रिक्वार्मेंट को मैं अभी लेकर यह देखें यह ओल है अब मैं इसे कट करेंगे अब हमें चार पेटल्स को पेस्ट करना है इसलिए मैं अभी इसका ना आपना है अब हम इसके प्रेक्साइट पेस्ट करेंगे मैंने एक सेलो टेप की हैच से पेश करिया है अब मैं और एक टेप है अब शेंच में तोड़ा से बढ़ा लोगा इतना काफी है अब मैं इसको सिधा करेंगे गाले के बाद ये सा हमे हों दा लाइवाए चांगे और फिर रोब को ऐसे रखना पूले है फिर केप से पास्त करना देखते है ये हम सेलो टेप से पेस्ट करेंगे है अब मैं दूसरा पैटल लगाता हूँ सॉरी फ्रेंग्स जी रोग को परेंगे हैं अब हम अबना लाज पैटल ली ये गाने है अब हम इसको सीजा करें और सीजे देखें इसका लोग अब हमें वाइट कलर का स्मॉल पेपर लेना है अब हमें अब हमें दूसरा हाफ प्रोड करेंगे है फिर एक कैप के महाँचे हमें इसे कट कर दूने है लाइटों कर दूसरा प्रेंड्स मैंने आई इसके लिए टूसर कल्स कट कर दी है अब मैं इसे पेज कर देताओ यह देखे फ्रेंच में ने वाइट कलर के सरकल से कम कट गया है अब हम इसे वाइट के सेंटर में देज़ करें अब हमें ट्रैंगल सा नोस चाहिए रेट कर लाएट लेके मैंने ट्रैंगल चेप में एक नोस को बढ़ दिया है मैं इसे पेश करता हूँ फ्रेंच अब हमें इसकी स्माइल भी कट करनी है एक वाइट पेपर से यह दे के स्माइल अब हम स्माइल को पेश करेंगे तो फ्रेंच हमारी काइब तो रेड़ी हो करिया है यह है हमारा पाइब यह है फ्रेंच आप मेरा फाइनल प्रोड़क्त देख सकते हो यह कितना ब्यूटी वो लग रहा है अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यूँ अगर आपको मेरा वीडियो प्लीज लाइक शेर खाले का सकते है